Hello friends, I am Nisha, Nisha food crush में आप सबका स्वागत है। आज मैं निशा की रसोई में बनाने जा रही हूँ chickenBhunaMasala होली स्पेशल, जो कि हर कोई बना सकता है। और ये इतना स्पेशल चिकन है कि हर किसी को पसंद आएगा और झटपट बन जाएगा। जो बैचलर हैं या फिर हॉस्टल में रहते हैं, मिक्सर नहीं रखे हैं, वो भी बना सकते हैं, क्योंकि इसमें हम मिक्सर का यूज़ नहीं करेंगे, कोई मसाले भी पीस कर नहीं डालेंगे। तो यहाँ पे 700 ग्राम चिकन, उसे 4-5 पानी से मैंने धुल लिया है चिकन को। उसके बाद एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कस्तूरी मेथी। फ्रेंड्स, यहीं पे ही हम सारे मसाले यूज़ करेंगे, बाद में हमें नहीं डालना है। और एक चम्मच हम यहाँ पर, एक चम्मच क्या आधा चम्मच करीब हम गरम मसाला डालेंगे। तो आधा चम्मच ये मैंने गरम मसाला डाल लिया है। और उसके बाद यहाँ पर हम नमक डालेंगे। तो यहाँ पे पहले हम एक छोटा चम्मच नमक डाल रहे हैं, क्योंकि बाद में भी हम नमक का यूज़ करेंगे। और चार चम्मच फ्रेश दही डालनी है, तो चार चम्मच यहाँ पे दही डालेंगे। फ्रेंड्स, इस तरह से चिकन बना के देखिएगा तो chickenBhunaMasala इतना स्वादिष्ट बनेगा कि उंगलियां चाटते रह जाएंगे। जिन्हें भी सर्व करेंगे, जो भी गेस्ट आपके खाएंगे ना, बस आपकी तारीफ़ ही करेंगे और इस चिकन की रेसिपी को वो ज़रूर पूछेंगे कि ये आपने कैसे बनाया। इतना लाजवाब ये चिकन बनता है फ्रेंड्स। तो इसे अच्छे से इसकी मालिश कर लेनी है चिकन की। दो मिनट इसे अच्छे से हमें इस तरह से मिक्स कर लेना है कि इसमें सारे फ्लेवर आ जाएं। तो ये हमारा चिकन अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसे हम आधे घंटे फ्रीजर में रख देंगे, जब तक कि हम दूसरी तैयारी करेंगे। तो आधे घंटे के लिए इसे हमें फ्रीजर में रख देना है, जिससे कि ये चिकन बिल्कुल जूसी बनेगा। यहाँ मैंने मस्टर्ड ऑयल ले लिया है एक कढ़ाई में। तेल थोड़ा सा ज़्यादा लगता है इस चिकन में। दो तेज़पत्ता, एक चम्मच जीरा, पाँच छः काली मिर्च, तीन लौंग और एक दालचीनी का टुकड़ा है और दो बड़ी इलायची है, दो हरी इलायची है, एक छोटा जावित्री है। तो इन खड़े मसालों से हम देंगे इसमें तड़का। तो ऑयल हमें हल्का गर्म कर लेना है। तो यहाँ पे हमारा तेल गर्म हो गया है हल्का। अब इसमें गैस का फ्लेम हमने मीडियम रखा है और ये खड़े मसाले डाल देंगे, क्योंकि ये chickenBhunaMasala है तो खड़े मसाले का यूज़ होना ही होना है। और यहाँ पर देखिए अदरक और लहसुन को मैंने अच्छे से कूट लिया है और कूट कर इस तरह से हम इसमें डालेंगे। तो आप इसमें मिक्स चाहे तो पेस्ट भी डाल सकते हैं, लेकिन बिना मिक्सर के हम बता रहे हैं। और इस तरह से बना के देखिएगा फ्रेंड्स, बस अब मैं बता नहीं सकती कि ये कितना स्वादिष्ट बनेगा। जब आप बना कर खाओगे ना तो बहुत अच्छा लगेगा और आप हमेशा इसी तरह बना के खाना पसंद करोगे।
यहाँ पर एक मिनट करीब मीडियम फ्लेम पे लहसुन और अदरक को अच्छे से भून लेना है। और खुशबू जब लहसुन अदरक भुनता है तो बहुत अच्छी सी आती है। और चार प्याज़ों को इस तरह से मैंने कट कर लिया है। चार प्याज ली थी, उसको इस तरह से कट कर लिया है। सब गल जाएंगे इसमें, तो इसको हम अच्छे से अब भूनेंगे। प्याज हल्की गुलाबी हो जाएगी, इसके लिए हम यहाँ पे डालेंगे अब नमक। तो नमक पहले भी हमने यूज़ किया है, तो स्वाद अनुसार बस नमक डालेंगे। जो थोड़ा यहाँ डालना था यहाँ डाल दिया, जिससे कि प्याज जल्दी गल जाएगी और जल्दी सॉफ्ट होगी। इस तरह से इसे दो से तीन मिनट भून लेंगे जब तक हमारी प्याज हल्की ट्रांसपेरेंट और हल्की सी गलने लगनी शुरू नहीं हो जाती। मतलब हमें अच्छे से ब्राउन करनी है, ऐसे हमें प्याज करना है। तो ये पहले हम दो मिनट इस तरह से भून लेते हैं, हल्की गुलाबी हो जाए, फिर आगे बताते हैं हमें क्या करना है। तो इस तरह से हमारी प्याज को भूनने देना है। ये देखिए फ्रेंड्स, हल्की गुलाबी हो गई है हमारी प्याज और भुनने लगी है हल्की हल्की। तो अब यहाँ पर हम डालेंगे टमाटर। तो हमने दही यूज़ की है तो हम एक टमाटर यूज़ कर रहे हैं। अगर आप दही यूज़ नहीं करना चाहते हो तो आप यहाँ पर दो टमाटर का यूज़ कर सकते हैं। ये टमाटर थोड़े खट्टे हैं इसलिए मैंने एक यूज़ किया है। और देखिए टमाटर और जल्दी गल जाएंगे प्याज और टमाटर जब हमने नमक डाला है। और इस तरह से दो मिनट और भुना है। अब हम निकाल लेंगे चिकन को फ्रीजर में से और ये हम चिकन डालेंगे इसमें। तो हमारे देख सकते हैं प्याज, लहसुन, अदरक, टमाटर सब अच्छे से भुन गया है, खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। और आधे घंटे बाद हम चिकन को भी इसमें डाल देंगे। अब इन्हें भी हमें अच्छे से मिक्स करते हुए भुनना है दो मिनट इस तरह से खुले में पहले अलट पलट कर। तो बहुत अच्छा ये चिकन बनेगा। तो मैं जब भी इस तरह से चिकन बनाती हूँ तो लोग सूखे ही खा जाते हैं, मेरे घर पे सूखा ही खाना पसंद करते हैं, इसी तरह बिना रोटी के बिना चावल के। तो इस तरह से भी आप बनाइएगा ज़रूर। होली में हर किसी के पास टाइम कम होता है, ज़्यादा टाइम नहीं होता है, गेस्ट आते हैं, रंग भी खेलना होता है, तो आप इस तरह से झटपट वाला चिकन बना सकते हो। और इसका स्वाद और टेस्ट इतना बेहतरीन होता है ना कि आपको मैं बता नहीं सकती। और इस तरह से अब हम पाँच से सात मिनट के लिए चिकन को ढककर भुनेंगे मीडियम फ्लेम पे। और देखिए चिकन कितने अच्छी तरीके से इसके मसाले भुन गए हैं, ऑयल सेपरेट होने लगा है। आप देख सकते हो कि कितना अच्छा लग रहा है इसमें देखने में। और चिकन हमारे कितने अच्छे तरीके से भुन चुके हैं। और इन्हें अलट पलट के इस तरह से दो तीन मिनट हम फिर से भूनेंगे चलाते हुए। गैस का फ्लेम यहाँ पर मीडियम है फ्रेंड्स, और इस तरह से हम चलाएंगे और इसको भूनेंगे। चिकन जितनी अच्छी तरह से भुनेगा, मसाले भुनेंगे, चिकन का स्वाद उतना अच्छा आता है। तो पाँच मिनट हमने इस तरह से खुले में भी भूनना है। तो ये देखिए पाँच मिनट और हो गए हैं खुले में भूनते हुए। तेल देखिए अलग दिख रहा है, मसाले अलग, इसमें सब मिक्स हो गए हैं। बहुत अच्छा लग रहा है ये चिकन। अब यहाँ से फ्रेंड्स निकालूंगी मैं थोड़ा सा चिकन, क्योंकि फैमिली वाले मांग रहे हैं खाने के लिए। तो यहाँ पे मैंने पाँच पीस चिकन निकाल दिया है सात सौ ग्राम में से। अब यहाँ ग्रेवी के अनुसार मैं पानी डालूंगी।
तो यहाँ ग्रेवी जितनी आपको रखनी है आप उतना पानी ले सकते हैं। इस चिकन को आप पतीले में, कुकर में जैसे चाहे वैसे बना लें। जो लोग कुकर में बना रहे हैं फ्रेंड्स तो वो दो सीटी इसमें लगा देंगे तो ये चिकन बिल्कुल रेडी हो जाएगा। और अगर सूखा खाना है तो एक सीटी। और यहाँ पे डालूँगी एक चम्मच चिकन मसाला। आप किसी भी ब्रांड का चिकन मसाला ले सकते हैं और इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। चिकन मसाला, चिकन बन रहा है तो उसमें चिकन मसाला डालना ज़रूरी है। तो इस तरह से हम डाल देंगे एक चम्मच करीब। अब इसको 10 मिनट मीडियम फ्लेम पे फ्रेंड्स पकने देंगे और 10 मिनट हो गए हैं। और अब देखिए आप कि चिकन कितना शानदार दिख रहा है और खुशबू उससे भी बेहतर आ रही है। टेस्ट इसका इतना बेहतर है कि आप बस खाते जाओगे, इतना अच्छा लगेगा। अब यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे, धनिया पत्ते से इसे गार्निश कर देंगे जिससे कि इसका स्वाद और बढ़ जाएगा। और ग्रेवी देखिए फ्रेंड्स कितनी अच्छी बनी है। तो बस इस तरह से चिकन ज़रूर बनाएं फ्रेंड्स। ग्रेवी अपने हिसाब से कम ज़्यादा आप रख सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स इसे मैं जल्दी से सर्व कर लेती हूँ और फिर उसके बाद आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने सर्व कर लिया है। तो होली स्पेशल चिकन भुना मसाला आप ज़रूर बना के देखिए। और वीडियो अच्छी लगे फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा। मेरे चैनल पे नए हैं या फर्स्ट टाइम विजिट किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करना और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। मेरी फिर वीडियो को पूरे लास्ट तक देखिए, तभी रेसिपी समझ में आएगी और आप क्या कितनी बेहतरीन बना सकते हो, किस चीज़ से आप बना सकते हो, तो वो भी आपको इस रेसिपी में दिखेगा। तो प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। फ्रेंड्स फैमिली हो, सोशल मीडिया मेरे चैनल मेरी रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में। Thanks for watching this video. Bye bye friends.